हेलो गाइस, मैं हूं सार आप जो है दोस्तों आपका हमारा अपना रिएक्शन यूट्यूब चैनल वीडियो दोस्तों अच्छे लगे चैनल लाइक शेयर ज़रूर कर दें।
मैं रहमतुल्लाह।
तो जी रवांडा प्लान से ब्रिटिश मुस्लिम निकालने की तैयारी शुरू, क्योंकि रवांडा प्लान पर काम शुरू हो चुका है। लोग की वीडियो है दोस्तों, पर देख लेते हैं वीडियो पर इंफॉर्मेशन क्या मिलती है मज़ीद, फिर इस पर बात करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, डीडी रिएक्ट के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं, वीडियो है हारिस सुल्तान का और गोरे क्यों मोमिनों को निकाल रहे हैं, रवांडा प्लान क्या है। तो जी हाँ, जैसा कि मैं चर्चा कर रहा था, लगता है कि हारिस भाई मेरा भी एक दो वीडियो देख चुके हैं रवांडा प्लान वाला। तो अच्छी बात है, रवांडा प्लान पर बातचीत होनी चाहिए और जितनी ज़्यादा बातचीत होगी उतना बेहतर है, क्योंकि जो भी ये लोग जाके दूसरे देश में वहां पर शरिया लगाएंगे और ये करेंगे और हंगामा कर रहे हैं, बवाल कर रहे हैं, दंगा फसाद कर रहे हैं दूसरे देशों में जाकर, नॉन मुस्लिम देशों में जाकर, और वहां पर अपना झंडा लगाने की कोशिश कर रहे हैं, उनको तो लात पड़ेगी। पड़नी इनफैक्ट शुरू हो गई है। ब्रिटेन ने लोगों को डिटेन करना शुरू कर दिया है और डिटेन करके पकड़ पकड़ के उनको प्लेन में बिठा के भेजेंगे रवांडा। काम चालू हुआ है। चलिए देखते हैं कि हारिस भाई क्या बता रहे हैं।
ऑलराइट मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान और मेरा ख्याल से इस चैनल का नाम मुझे बदल के मोमनों के कारनामे रख देना चाहिए, क्योंकि मोमनों की जो सरगर्मियां हैं, मुनाफ्कत की, दंगे फसाद, लड़ाई झगड़े, अमन पसंद मुल्कों में जाके उनके अमन अमान को तबाह बर्बाद करना, इस एक्टिविटी के अंदर बड़ी तेजी से मजीद तेजी आती जा रही है। इस चैनल में बल्कि एक प्लेलिस्ट है मोमनों के कारनामे, उसको जाके जरूर देखिएगा। और मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ कि मैं सारा खबरें देखता रहता हूँ और ज़रूरी नहीं कि सिर्फ ट्विटर पे देखूं, खबरों को देखता रहता हूँ। जहां पर भी सोशल कोहीजन को तबाह करने की बात आती है तो एक तो रशियन प्रोपेगेंडा सबसे आगे है, लेकिन वो ट्विटर के थ्रू है, सोशल मीडिया के थ्रू है रशियन प्रोपेगेंडा। चाइनीज उसमें इतने अच्छे नहीं है। लेकिन जो एज अ पीपल है, पीपल, उसमें कोई कौम मुसलमानों के आसपास भी नहीं फटकती, जो चाहे स्वीडन हो, नॉर्वे हो, नेदरलैंड्स हो, इंग्लैंड हो, फ्रांस हो, अमेरिका हो, कनाडा हो, कोई मुल्क हो, उन सारे मुल्कों में एक ही कौम है जो उनके अमन अमान को तबाह बर्बाद कर रही है, वो हमारे मोमिनीन हैं। उसकी वजह है, उसकी वजह बहुत बड़ी है। ये कहना फैशनेबल हो गया सारे मुसलमान ऐसे नहीं, ऑफकोर्स सारे मुसलमान ऐसे नहीं है, लेकिन जो हैं उनको एक्नॉलेज क्यों नहीं किया जाता। मैंने भी आपको वीडियो दिखाई कि इंग्लैंड में आए दिन रोज इनवॉलंटरी पीडीएफ फाइल्स जो हैं वो पकड़े जाते हैं। इनवॉलंटरी यानी ये पीडीएफ फाइल नेचुरली नहीं है, लेकिन ये इतना थोड़े में है कि वहां पे जाके बारह बारह साल की लड़कियों को छेड़ने लग जाते हैं। कोई हाल नहीं इनका, कोई इनकी कल्चरल गिरफ्त नहीं। हालांकि जिस पाकिस्तान में मैं बड़ा हुआ था वो बड़ा शर्मो हया वाला, एक लिहाज से वो शर्मो हया वाला मुआशरा था। जब मैं बाहर आया था तो मुझे इस चीज का ख्याल होता था कि यार मेरे माँ बाप क्या सोचेंगे, घर वाले, यानी कोई आपके जहन के अंदर आपको खौफ होता है, एक एक कुछ होता था, लेकिन अब के लोगों में बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये मौलवियों ने एक कल्चर आम कर दिया, जिहाद करो, गोरे गंदे हैं, काफर हैं, इनके ऊपर गलबा पाना है, खुदा हमारे साथ है, वगैरह वगैरह, इनको तबाह बर्बाद करना। और उल्टा चोर कोतवाल को डांटने वाली बात होती है कि तभी देखें जो हमारे मुल्कों में बुराइयां वो वेस्ट ने की हुई हैं, अपनी जिम्मेदारी कोई नहीं लेनी। तो बहरहाल मैं आपको वीडियो दिखा
और दूसरी हारिस भाई, अ, अगर मैं गलत नहीं हूँ, अगर आप मेरा ये वीडियो देखें तो प्लीज़ मुझे बताइएगा, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये जो एक मौलवियों द्वारा एक और चीज़ फैलाई जाती है कि जो दुश्मनों की लड़कियां हैं, दुश्मनों की औरतें हैं, वो आपकी सेक्स स्लेव बन जाएंगी और आप, आप, आपके पास जायज़ हक है, आप उनको कर, जो मन करे आप उनके साथ कर लें। तो ये दिमाग में वो बिठाया जा रहा है और ये दिमाग में उसके लिए पूरा हदीस वदीस का पूरा वो सब देते हैं, अ, ज्ञान कि ये फलानी जगह पर लिखा है और ये बिल्कुल जायज़ है, आप कर सकते हैं। तो ये तो हक समझने लगते हैं कि वो तो काफिर की, अ, लड़कियां हैं और उस पर तो हमारा हक है। तो आप मुझे इसके बारे में भी ज़रा बताइएगा, अ, कि क्या मैंने ये बात गलत कही है, क्योंकि मैंने कई मौलवियों की, अ, अ, वीडियोस देखे हैं जिसमें वो ये बात कर रहे हैं, ये बात कह रहे हैं।
दिखाता हूं कि दो वीडियोस आपको दिखानी है और ये दो चेहरे हैं मोमनों के यूरोप में। लेकिन आगे जाने से पहले इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, नीचे कमेंट्स अपने ख्यालात का इजहार जरूर करें और बताएं कि अगर आप मुसलमान हैं कमेंट्स में लिखें प्लीज, अपने दिल पे हाथ रख के बताएं क्या ये रवैये जो हैं ये ठीक है। बजाय इस पहले दूसरे के ऊपर उंगली तानने से पहले जरा देखें कि आपके जो रवैये हैं वो ठीक है। तो चलें चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो यूरोविजन एक कॉन्टेस्ट होता है जहां पे पूरे यूरोप से और जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं, इसराइल को भी बीच में डाल दिया हुआ, कई और ऑस्ट्रेलिया भी बीच में जाता होता है, हालांकि यूरोप का हिस्सा नहीं है। वहां पे क्या होता है कि यूरोविजन में जाके आप गाने गाते हैं और आपका सबसे कोवेटेड प्राइज आपको मिलता है एक लिहाज से आप अगर जीत जाएं। तो हुआ ये कि स्वीडन में, और ऑर्गेनाइजर्स की अकल को भी सलाम दिया जाता है कि स्वीडन में भी मैलमो में जहां पे मोमनों की तादाद सबसे ज्यादा है, तो वहां पे उस इसराइली औरत ने, लड़की ने वहां पे गाना गाया, तो जो हमारे मोमिनीन्स हैं वो पागल हो गए। अब कई लोग कह रहे हैं कि ये वीडियो 2010 की है, I don't know, मैंने काफी हैंडल्स ने देखा है इसको, अ, इस वीडियो को चलाया, पता नहीं 2010 की है या 2021 की है, लेकिन ये बात तय है कि म-, मैलमो में मोमनों ने इकट्ठे होके इतने दंगे किए, इतने दंगे किए। अब ये देखें इन मुल्कों में उन्होंने उनको आने की इजाजत दी, ये सारे आपके मोमिनीन हैं, ये मोमिन है आपके सारे। मैलमो में जो स्वीडन का शहर है वहां पे मुसलमान, ये देखें किस तरह उनको कह रहे हैं उतरो, नहीं, ये उनके टैक्स पेयर्स के पैसों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। और आप, आप बताएं गोरों के अंदर इनके दिल, इनके लिए क्या मोहब्बत रह जाएगी, क्या हमदर्दी रह जाएगी? ये उनकी इमलाक को किस तरह ठुड्डे मार के दरिंदों की तरह इसको मारे, क्योंकि ये इसको अपना नहीं समझते, ये इस इन मुल्कों को अपना नहीं समझते, ये गद्दार हैं, ये बेशर्म लोग हैं। और पहले हाथ जोड़ के माफिया मांग के कहते हैं हमें अंदर आने दो, पहले उनको कहते हैं कि जी हमें हमारे मुल्क में बड़ा बुरा हाल है, प्लीज हमें सिटीजनशिप दे दो, आने दो, नहीं तो हम मारे जाएंगे वगैरह वगैरह। वो इंसानियत के मारे हुए बेवकूफ लोग, गोरे बेवकूफ हैं, लेकिन कितनी देर तक बेवकूफ रहेंगे? अब ये बेवकूफी जो सो कॉल्ड बेवकूफी है ये खत्म होगी। और डंडा जिस दिन इनकी एक फीसद आबादी उठ खड़ी हुई ना, एक फीसद, इनका कुछ नहीं बचना। ये देखें किस तरह किस तरह उनकी अमलाक को तबाह बर्बाद कर रही है। नौ मई हुई थी पाकिस्तान में, देखें नौ मई में पाकिस्तान ने पा, पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट ने किस तरह धज्जियां उड़ाई हैं उनकी, हर उस बंदे की जिन्होंने सरकारी अमलाक को यानी पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज किया। और ये देखें वो अंदर बीच में बंदा बैठा हुआ देखे किस तरह डरा हुआ होगा वो, वो बेचारा फंसा हुआ अंदर। तो ये आपके मोमिनीज हैं। तो क्या जी इनकी वजह क्या थी जी? उनकी वजह ये थी, ये अब उन्होंने कहा हमने गोलियां मार दी तो फिर डर के भागे। और वो वक्त आएगा कि आप देखेंगे जलियांवाला बाग में जिस तरह, वो तो खैर और जमाना था, लेकिन इस तरह की गोलियां चलने लग जाएंगी और एक नहीं इन्होंने बर्दाश्त करनी, इनके पास कोई ताकत तुकत नहीं है, बदमाशी, गुंडागर्दी, कुछ
लेकिन जलियांवाला बाग पर जो गोलियां चली वो निर्दोषों पर चली ना, वो तो कोई दंगा फसाद नहीं कर रहे थे, वो तो अपना हक के लिए, अपनी बातों के लिए जमा हुए थे, अपना वो कर रहे थे। वो कोई इनकी तरह जाके, अ, अंग्रेजों को मार तो नहीं रहे थे, फोड़ तो नहीं रहे थे, वो तो शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन चल रहा था, एक रैली थी, अपने हक की बात कर रहे थे, जो उनका हक है पीसफुल उनका। लेकिन ये तो कुछ नहीं है, ये तो सरासर उस देश के खिलाफ काम हो रहा है।
कुछ नहीं है इनके पास। और जब इनको वीजे नहीं दिए जाते, अब मैं आपको दिखाऊं यूके में क्या हो रहा है। यूके में जाहिर बात है उन्नीस सौ सतानवे से लेके अब तक सात मिलियन यानी सत्तर लाख माइग्रेंट्स आए हैं उन्नीस सौ सतानवे से लेके अब तक, आखिरी तकरीबन बीस सालों में। वैसे चौबीस पच्चीस साल बदल, असल में टोनी ब्लेयर नाइंटी सेवन में आया था, उसके बाद से पॉलिसियां चेंज हुई जिसकी वजह से। लेकिन उससे पिछले बीस सालों में सिर्फ साठ हजार इंग्लैंड में इमिग्रेंट्स आए थे। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि आप जब कंट्रोल्ड माइग्रेशन करते हैं, आप कहते हैं हमें आईटी के प्रोफेशनल चाहिए, हमें डॉक्टर्स चाहिए, इंजीनियर चाहिए, बाकी का हमें मिट्टी कटानी चाहिए, वो होती है कंट्रोल्ड माइग्रेशन। लेकिन जब ये रेफ्यूजीज बन के जाने लग जाते हैं, कश्तियों में बैठ के जाने लग जाते हैं, पीपल स्मगलिंग का जो काम होता है तेज हो जाता है, तो फिर आपके जो इदारे हैं उनको ओवरवेलम कर दिया जाता है, जिसकी वजह से लोग आई जाते हैं, कश्ती में आके बैठते हैं, आप क्या करें, उनको फिर डिटेंशन। तो ये एक बड़ा प्रॉब्लम है। तो अब ऋषि सुनक की हुकूमत ने, और हर हुकूमत ने ही पीछे गॉर्डन ब्राउन की और फिर डेविड कैमरन की और ये सारे जो हुकूमतें हैं, इन सारों ने वादा किया हम जी ख-, खत्म करेंगे इनको, हम इनको माइग्रेंट्स को लाना बंद करेंगे, लेकिन रो-, रोका नहीं। उसकी वजह से इक्कीस परसेंट, इक्कीस फीसद जो आज इंग्लैंड की जो रियल एस्टेट की प्रॉपर्टी है वो ऊपर गई है purely because of uncontrolled migration. और ये, ये जो सत्तर लाख लोग जो आए हैं पिछले बीस सालों में से, उनमें से सिर्फ चार फीसद लोग ऐसे हैं जो वर्कफोर्स का हिस्सा बनते हैं। बाकी के क्या हैं? बाकी के आपके हॉस्पिटल्स यूज करते हैं, बाकी के आपकी पेंशन यूज करते हैं जो सरकारी आपको वजीफे मिलते हैं, un-, अनएम्प्लॉयड बेनिफिट वगैरह, बाकी के आपकी ट्रांसपोर्टेशन को यूज करते हैं, हाउसिंग को यूज करते हैं, उनकी बेड़े गर्क कर देते हैं। तभी गोरे पागल नहीं होंगे तो क्या होंगे? इसलिए गोरे पागल हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। और मैं आपको फिर बता दूं, सात आठ परसेंट अभी देखें इलेक्शन हुए हैं वहां पे, पेंडुओं को जिनको उर्दू सही नहीं बोलनी आती, इन उल्लू के पट्ठों ने बर्मिंघम में और ब्रैडफोर्ड में उन लोगों को काउंसलर बना दिया। तो गोरों के तो बेचारे खैर गोरों को हम बड़े अरसे से वार्न करते आ रहे थे, नहीं इनको समझ आ रही थी तो, लेकिन आएगी जरूर। मैं आपको ये बता दूं, ऐसा नहीं होने लगा कि the one of the greatest civilizations in the history of mankind ऐसे पुड़प करके मर जाएगी। हालांकि जो अगली जनरेशन है गोरों की, वोक वगैरह को देख के तो लगता है कि यार ये तो डिजर्व करते हैं कि इनको कोई बाहर से आके इनकी कोई इन, इनको कोई डोमिनेट करे। इनकी जो वोक है, L G B T Q mob जो पागल हुए हैं, इनको देख के ऐसा ही लगता है। लेकिन ऐसा आई, आई, I hope, वरना हमें चांद पे जाना पड़ेगा, वरना मैंने तो चाइना चले जाना। तो बहरहाल ऑस्ट्रेलिया थोड़ा बचा हुआ। तो अब ऋषि सुनक ने रवांडा प्लान एक निकाला। मैं आपको पहले इसका मतलब बता दूं, मुझे कई लोगों ने कहा कि रवांडा को हमें समझाने के लिए जरा वीडियो बनाए कि क्या इसका मतलब है। देखें, जो यूएन ह्यूमन राइट्स चार्टर है, जो रेफ्यूजी का जो उनका चार्टर है, कन्वेंशन है, उसमें जितने भी उसके सिग्नेटरीज हैं या जो नहीं भी हैं, जो यूएन के भी मेंबर्स हैं, प्रॉब्लम ये होती है कि आप रेफ्यूजीज को गोलियां मार के नहीं रोक सकते। ये आज की बात नहीं, इवन रोमन टाइम्स में भी जब कैल्ट्स और, अम, अ, सेक्सन्स और, अ, विजिगॉथ्स वगैरह जब रोम के बॉर्डर्स पे आके खड़े हो जाते थे तो सोल्जर्स जो होते थे कुछ लोगों को मार देते थे, लेकिन फिर वो बाकियों को कहते हैं हम सारों को, आम शहरियों को कैसे मारे, इवन उस बर्बरियत वाले जमाने में भी। तो आप कुछ कर नहीं सकते। ज्यादा से ज्यादा आपने देखा होगा वाटर कैनन वगैरह मारते हैं, लेकिन वो भी ज्यादा देर नहीं रोक सकता क्योंकि ये ऑर्गेनाइज तरीके से आ रहे हैं, औरतें बच्चे हैं नहीं, सारे मर्द हैं, तो क्या करें, तो आपको उनको लाना पड़ता।
ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हारिस भाई ने कही है। आप किसी भी डंकी मार के जाने में, बोट से बैठ के आने में आप देखेंगे कोई उसमें औरतें नहीं होती, कोई बच्चे नहीं होते। लड़ाई लड़ने वाली उम्र के जो लोग होते हैं वो लोग होते हैं उसमें 18 से 25 साल के बीच वाले। हर तरफ, आज से नहीं, आप कहीं भी देख लीजिए, कहीं से भी तस्वीरें आती हैं, आप उसमें मुझे महिलाएं बच्चे दिखा दीजिए। क्यों महिलाएं बच्चे नहीं मिलेंगे? क्योंकि इन्हें सब प्लान्ड तरीके से भेजा जा रहा है, प्लान्ड तरीके से उन देशों में घुसपैठ कराई जा रही है जो डेवलप हो चुके हैं, जिनकी सोसाइटी डेवलप है। वहां पर क्योस मचाना है, वहां पर इस्लाम का झंडा फहराना है, पूरी दुनिया पर कब्जा करना है। ये सब कुछ प्लान्ड वे में हो रहा है। वरना आप सोचिए, अगर इतने मजबूर हैं तो बच्चे और महिलाओं को भी भेजिए ना। नहीं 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 नहीं, वो नहीं भेजेंगे। सिर्फ वो युवा, बुजुर्ग भी नहीं, बुजुर्ग भी नहीं, सिर्फ वो युवा जो लड़ने के लिए, जो उम्र होती है ना 18 से 25-30 वाली, वो जिसमें आप किसी को भी बहका सकते हो, भड़का सकते हो, वो टूट पड़ेगा, एकदम जोश पूरा होता है, डरता नहीं है। अरे बहुत प्लान तरीके से हो रहा है। अब ये लोग जितनी जल्दी ये बात समझ जाएं, वैसे समझ गए हैं, ये रवांडा प्लान उसी का नतीजा है,
ऑस्ट्रेलिया इसमें बड़ा चलाक है। ऑस्ट्रेलिया क्या करता है, ऊपर क्रिसमस आइलैंड में उन्होंने कैंप्स बनाए हुए, वहां पे उनको बंद कर देता है। वहां पे कोई बिल्डिंग बिल्डिंग नहीं है। आपने आना है, यहाँ पे आके बैठो, हम आपको प्रोसेस करेंगे। हम अगर हम सेटिस्फाई हो गए कि आप जेन्युइन रेफ्यूजी हैं तो हम आपको ले लेंगे, वरना हम तो इसका मतलब क्या, वो वहां पे आठ आठ नौ नौ साल सड़ते रहते हैं रेफ्यूजी कैंप में। तो बहुत सारे लोग कहते हैं हमें वापस भेज दो, वो वापस चले जाते हैं। तो असल में इसका मकसद ये नहीं होता कि आपने टोटल बैन कर देना रेफ्यूजी, मकसद ये होता है कि आपने अपने मुल्क को लीस्ट डिजायरेबल फॉर रेफ्यूजीज बनाना होता है, लीस्ट डिजायरेबल। जाहिर बात है, अगर ऑस्ट्रेलिया में आके आपको आठ साल क्रिसमस आइलैंड के ऊपर डिटेंशन सेंटर में बैठना पड़ेगा तो मैं किसी ऐसे मुल्क में क्यों ना जाऊं जहां पे जाते ही मुझे होटल मिल जाए। आप कहेंगे हैं होटल? जी हाँ, आप कश्ती से उतरते हैं, इंग्लैंड में उतरते हैं तो जो ठीक है वो कोई फाइव स्टार होटल नहीं होते, लेकिन आपको होटल में ठहराते हैं, आपको मोबाइल फोन देते हैं, आपको रोज का मेरा ख्याल दस पंद्रह पाउंड देते हैं, गुजारा कोई ऐसा बात नहीं कि वो बादशाह की तरह रह रहे होते, लेकिन फिर भी आपको यानी भूखा नहीं मरने देते, सर पे छत रखते हैं। ऑल the while जब उनकी लोकल पॉपुलेशन जब आप जाते हैं सड़कों पर होमलेस पड़ी होती है। तो, तो ये आप फिर ऑस्ट्रेलिया क्यों आएंगे, आप उधर क्यों नहीं जाएंगे? तो ऋषि सुनक ने और इससे पहले प्राइम मिनिस्टर्स भी ये कोशिश कर रहे थे कि हम किस तरह इंग्लैंड को, यूके को लीस्ट डिजायरेबल बनाएं। आपने देखा होगा आयरलैंड में क्या हो रहा है, वहां पे भी आए हैं, वहां पे होटलों में रखते हैं, तो आयरिश लोगों ने उनकी चलाने शुरू कर दिए होटल्स जहां पे उनको ठहराया हुआ है। और इस वक्त अब आयरलैंड ने कहा कि यूके को कहा कि भाई ये सारे जो आए हैं तुम्हारे थ्रू आए हैं, इनको वापस हो। यूके कह रहा हमने नहीं लेने। तो लोग अब खड़े हो रहे हैं, हुकूमतों को इस बात की समझ आ गई है कि कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि ऋषि सुनक की जो कंजर्वेटिव पार्टी है, in the modern history of democracies किसी पार्टी को इतनी टाइम के लिए पावर नहीं मिली जितनी कंजर्वेटिव पार्टी को मिली। और इस वक्त वो तकरीबन कोई अ, अ, मुझे नंबर भूल गया, लेकिन इस वक्त वो टोटल एनाइलेशन की तरफ जा रहे हैं और लेबर पार्टी कीर स्टार्मर की वो जीतने जा रही है। क्यों? हालांकि और वो इससे भी बुरी होनी क्योंकि वो प्रो रेफ्यूजीज हैं। <laughs> तो अभी अगले जो चार पांच साल ओ हो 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 हो, अभी बहुत तूफान मजीद आना है मोमनों के हाथों, और फिर ये उठ के खड़े होंगे तो तब देखेंगे तब तक दुनिया कैसी होती है, लेकिन दुनिया बड़ी बदल चुकी होगी। तो ट्रंप भी आ चुका होगा, ट्रंप ने भी आके पेल बुल देना। तो anyway, so the point is, Rwanda की उसने ऋषि सुनक ने पॉलिसी बनाई कि हम इसको लीस्ट डिजायरेबल बनाएंगे और रवांडा में आपको भेजेंगे और फिर वहां से हम आपकी जो पेपर वर्क है उसको वेरीफाई करेंगे, उसमें दो तीन साल लग सकते हैं वगैरह वगैरह, जो भी टाइम है। मोस्टली ये झूठे होते हैं, फ्रॉडी होते हैं, ना पासपोर्ट इनके पास होता, कोई कहानी कुणी नहीं होती, दो नंबर होते हैं। तो अब हालांकि ये भी रवांडा पॉलिसी भी कोई इतनी फुल प्रूफ नहीं है, मेरा ख्याल इसको कोई साल में तीन सौ बंदे उधर भेजे जा सकते हैं, जबकि इलीगल माइग्रेंट्स का नंबर लाखों में पहुंच चुका है। तो लेकिन वो जो तीन तीन सौ भी हैं उनको जबरदस्ती उठा के वहां पे भेजेंगे पहली फ्लाइट जाना। तो ये ऋषि सुनक बड़ा इस पर खुश है कि एक उसने की है, लेकिन whether it supports him, helps him out in the elections or not, that's a different thing. लेकिन देखें, असल में मैंने आपको वीडियो दिखानी थी कि ये लोग जो अभी आपको ने देखा, जब उधर उन वेस्टर्न मुल्कों में आ जाते हैं तो उन मुल्कों के वफादार नहीं होते। मेलमो में अभी किस तरह उनकी पुलिस की वैनों को, सरकारी अमलाक को डिस्ट्रॉय कर रहे थे, लेकिन जब इनको वीजे नहीं मिलते, जब तक ये लिम्बो में होते हैं, तब देखें क्या कर रहे होते हैं। ये ये देखें, ये अफगानी और पाकिस्तानी लग रहे हैं मुझे, कईयों ने अफगानिस्तान के झंडे लहराए हुए हैं। हालांकि बंदा पूछा अगर तुमने अफगानिस्तान से भागे हो तो अफगानिस्तान का झंडा क्यों लहरा रहे हो? सुने जरा क्या कह रहे हैं।
Rwanda!
No, no, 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 Rwanda!
ये पाकिस्तान से, ये अफगानिस्तान से भागे हुए हैं। No, I don't know pro Taliban होंगे नहीं होंगे, I am sorry. आपके जो भाई बंधु हैं उन्होंने इतना गंद मचा दिया कि अब आप वेस्टर्न मुल्कों से तकलीफ, ये उनको नहीं कह सकते कि भाई हमें रख लो। ये मुझे नहीं पता इनकी इंडिविजुअल क्या कहानी है, इनमें से कितने स्पार्टकसेस हैं और कितने बेचारे वाकई मजलूम लोग हैं, लेकिन हम आपकी जो लोग हैं आपके मुल्क से आए हुए, आपके मुल्कों से आए हुए, वो अभी जो आपने स्वीडन में देखा क्या करते हैं। इंसानों की मदद करनी चाहिए, लेकिन not at the cost of your own wellbeing. अगर आपने अपने सारे पैसे गरीबों में बांट दिए तो आप क्या खाएंगे, आप मर जाएंगे। ऐसा ये दुनिया का असूल नहीं है। जब आप जहाज में भी बैठते हैं ना, तो जहाज में जो शुरू में जो ट्रेनिंग चलती है ना, वो कहते हैं कि जब अगर इमरजेंसी हो तो पहले अपने मुंह पे मास्क लगाओ, ल-, अपनी पहले, अ, लाइफ जैकेट पहनो और फिर अपने बच्चे की मदद करो। क्योंकि अगर आपने बच्चे की मदद करनी शुरू कर दी और आप लुढ़क गए बीच में, तो बच्चा भी गया आप भी गए। तो ये उसी तरह वेस्ट के मुल्कों की प्रायोरिटी पहले उनके लोग हैं। चंद एक पहलों की तरह हम साल के हजार दो हजार या जितने भी हों उतने बंदा ले ले, ये लाखों की तादाद में आए हुए हैं। अब ये देखें यहाँ पे अभी चीखें मारे हैं से नो टू रवांडा, क्योंकि इनको डर है इनको रवांडा भेज देना। रवांडा क्यों भाई?
Stop deportation!
Stop deportation!
Stop deportation.
Stop deportation!
Stop Afghan deportation!
Stop deportation!
Stop deportation!
Stop deportation!
Stop deportation!
Stop deportation!
Stop deportation!
No, no, Rwanda!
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 तो ये मैं आपको ओवरऑल व्यू ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अगेन इनमें से इंडिविजुअल्स कितने वाकई तालिबान के हाथों भागे हुए क्योंकि पुराने अफगानिस्तान का झंडा लहरा रहे थे, but you have to understand one thing, ये किधर हैं ये लोग जब ये मुसलमान इस तरह की हरकतें कर रहे होते हैं। अब हर हफ्ते ये हो रहा है। अभी आपको देखा ग्रीस में, ग्रीस में किया अभी दो दिन पहले, उससे पहले हफ्ता पहले यूके में किया, फ्रांस में किया, जर्मनी में उस दिन आग लगा दी इन्होंने। जर्मनी में अभी परसों, बल्कि ठहरे मैं आपको जर्मनी में दिखाता हूं, इन्होंने जर्मनी में, ये जर्मनी में अभी तीन दिन पहले की वीडियो है, ये जर्मनी है। और जर्मनी में मोस्टली तुर्क रहते हैं। भाई पहले अपने तुर्की में जाके तो इस्लामी निज़ाम ले आओ, जब बेशर्म लोग तुम जर्मनी में आके कह रहे हो कि हमें शरीयत चाहिए। अब इन लोगों से गोरे डरेंगे नहीं तो क्या करेंगे? और हम इनको डराने की कोशिश कर रहे हैं, हम इनको बता रहे हैं कि ये आपके हाथ से बात निकल गई है। ये देखो, ये सारे फाइटिंग एज के लोग हैं, फाइटिंग एज के। और ये मैं इस बात का मानने वाला नहीं हूँ ग्रेट रिप्लेसमेंट थ्योरी का कि पॉलिटिशियंस ने, वेस्टर्न पॉलिटिशियंस ने साजिश की होगी कि हमने अपनी गोरी अवाम को बदल देना, नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये वेस्टर्न पॉलिटिशियंस पॉलिटिशियंस थे, उन्होंने देखा कि हाँ भाई हमारे बर्थ रेट फॉल कर रहे हैं, हम लेबर फोर्स कहाँ से लाएं, तो उन्होंने थर्ड वर्ल्ड मुल्कों से बगैर फिल्ट्रेशन के लाना शुरू कर दिया और उम्मीद की कि शायद ये हमारे रंग में ढल जाएंगे। ऐसा हुआ नहीं। लेकिन अब मुझे ये लगता है कि जो ये लीबिया है, सीरिया है, तुर्की है, अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, पाकिस्तान को मैं ज़्यादा अच्छे तरीके से समझता हूँ। मेरा नहीं ख्याल पाकिस्तान, क्योंकि हम हर चीज़ में नलायक हैं, मेरा नहीं ख्याल हमने ये एज ए साजिश के तौर पे भेजे होंगे। हमने तो डॉलरों के लालच में अपनी आवाम को बाहर भेजा। एक मिनिस्टर भी थे, उन्होंने कहा था ज़्यादा बच्चे पैदा होंगे तो हमें ज़्यादा फ़ायदा, हम उनको बाहर के मुल्कों में भेजेंगे, रिमिटेंसेस आएंगे, हमारे नलायक। लेकिन अब मुझे लगता है कि बहुत सारे ममालिक ने जानबूझ के ऐसा किया। गद्दाफी ने कहा था कि अगर मैं ताकत में ना रहा तो पूरा यूरोप काला हो जाएगा, यानी अफ्रीका से सारे लोग उधर जाना शुरू हो जाएंगे। तो ये मुझे लगता है जानबूझ के साजिश की गई कि इनके मुल्कों में अब तो चूंकि आपने देखा है कितने बहुत सारी ऐसी मुसलमानों की वीडियोस हैं, इमामों की वीडियोस हैं, बड़े फख्र से कहते हैं कि हमने इतने बच्चे पैदा करने हैं, हमने काबू, हमने यूरोप को मुसलमान कर देना है बच्चे पैदा कर करके। तो गोरे अब डर रहे हैं और उम्मीद हमारी यही है कि डरें, जितना ज्यादा डर सकते हैं डरें, उनको ये चीजें नजर आनी चाहिए। और इसमें हमारा भी कोई इतना कमाल नहीं, इसमें मोमनों का अपना कमाल है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं अभी भी, ये जितने जर्मनी में ये इंटिमिडेटिंग तो लगता है, लेकिन इनके नंबर्स इतने ज्यादा नहीं है। ये कहीं पे सिर्फ फ्रांस में 10 से 12 फीसद मुसलमान है, बाकी हर जगह पे 10 फीसद से कम है। कंस्टिट्यूएंस इलेक्शंस में काबू ये पा सकते हैं। अभी आपने देखा इंग्लैंड में जो इलेक्शंस हुए, ब्रैडफोर्ड के अंदर घोड़े के ऊपर बैठ के पेंडा अपना पाकिस्तान के तराने लगा के ब्रैडफोर्ड का इलेक्शन जीतने पे खुशियां मना रहा है। इतने बेशरम लोग हैं, गद्दार हैं ये, और इनका टाइम जरूर पूरा होगा। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो में आपने कुछ सीखा होगा। इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर।
चलिए दोस्तों, वीडियो खत्म हो गया। और हारिस भाई भी ये पिछले लंबे टाइम से ही बातें कर रहे हैं, मैं भी ये पिछले बहुत लंबे टाइम से बातें कर रहा हूँ। एक हमारे यहाँ कहते हैं कि अपनी जात दिखाना, जात दिखाने का मतलब है कि आपके अंदर जो आपकी असलियत है ना, वो असलियत आपने दिखा दी। एक सभ्य समाज में क्या होता है, आप अच्छा बिहेव करते हैं, आप वहाँ के लॉज को मानते हैं, वहाँ के कानून को मानते हैं, वहाँ की जो सोसाइटी है उसके हिसाब से चलते हैं, उस कल्चर का हिस्सा बनते हैं, उस कल्चर में थोड़ा प्रोडक्टिव बनते हैं। मुझे याद आ रहा है एक अमेरिकन है और वो इसी बात को लेकर कह रहे थे कि देखिए, अ, सबसे अच्छी कम्युनिटी जो है वो अमेरिका में, वो भारतीय कम्युनिटी है। वो संख्या में कम है लेकिन टैक्स बहुत ज़्यादा देती है, वो संख्या में कम है लेकिन इकोनॉमी में बड़ा योगदान है उनका। सुनिए।
Especially those who have immigrated from India. Uh, we have a very large portion of my community that's made up of almost 100,000 people who have immigrated directly from India. One out of every five doctors in my community is from India. They represent some of the best citizens we have in America. Although they make up about 1% of American society, they pay about 6% of the taxes. They are amongst the top producers, and they do not cause problems. They follow laws. They don't have the problems that we see other people have when they come to the emergency room for Overdoses and uh, depression, anxiety, because they are the most productive, most family-oriented, and the best of what represents American citizens. God bless my Indian constituents.
This is according to the U.S. Census Bureau, where Indian Americans rank amongst other ethnic groups. If you look at this chart here, this is 2018, Indians all the way at the top at $120,000 income. Taiwanese is number two. They're ahead of them by nearly 25%, 24%. Chinese third, Japanese fourth, then it's Pakistani, Filipino, Indonesian, Korean, Cambodian, Hmong, and then Vietnamese. And look where white Americans are at $65,000. Indians make 55 more thousand dollars per year than white Americans.
तो बेसिकली करना ये जो हमारा कल्चर ये सिखाता है कि आप किसी दूसरे पर जाकर हावी मत होइए, आप दूसरे को परेशान मत करिए, आप दूसरी जगह जाके अपनी चीज लादिए मत। मुसलमान इसका ठीक उल्टा कर रहे हैं। मुसलमान एक रहता है पहले, हाँ जी हाँ जी घुस जाने दो, हाँ ठीक है, thank you thank you thank you. उसके बाद जैसे ही वो दो से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह होते हैं, फिर वो कहते हैं हमें तो शरिया लगाना है जी, ब्रिटेन को तो मुसलमान बनाना है जी, जर्मनी को तो जी शरिया लगा देंगे हम जी। अरे वो पागल लोग बैठे हैं क्या? ऐसा करके आप अपने आप को एक्सपोज करते हो, अपनी जात दिखाते हो, एक्सपोज करते हो, और उसके बाद जब डंडे पड़ते हैं तो आप कहते हो कि जी इस्लामोफोबिया हो गया है, इस्लाम मुसलमानों पर देखो जुल्म हो रहा है जी। तो सिंपल सी बात है कि भाई अगर कोई जाएगा दूसरे देश में, उस देश के जो लोकल निवासी हैं, आप उनको इंटिमिडेट करोगे, आप उनको डराओगे, धमकाओगे और कहोगे कि जी हम अपना कानून लेकर आएंगे, कब तक सहेंगे? वो चाहे जर्मनी हो, वो चाहे फ्रांस हो, वो चाहे कहीं भी कोई भी कंट्री हो, उन लोगों की हिस्ट्रियां जाकर पढ़ना, जितनी वॉर तुम लोग, तुम लोग को लगता है ना कि भाई हम तो लड़ने के लिए पैदा हुए हैं, हम तो शहीद होने के लिए पैदा हुए हैं, तो वो शहीद करने के लिए पैदा हुए हैं। आपको आइडिया नहीं है फ्रेंच कैसे थे, यूरोप वाले कैसे थे, जर्मनी और ये लोग, तो आपको आइडिया, आप इनकी हिस्ट्री जाकर पढ़ो जाने से पहले कि जो मारकाट इन्होंने मचाई थी पहले और जो ये इतने निर्मम हत्यारे थे, को आइडिया नहीं, आप कहीं उनके बराबर भी नहीं टिकोगे। गुंडा सुधर गया है तो कोई भी ऐरा गहरा नत्थू खैरा गुंडा बनकर उसको डरा देगा, लेकिन गुंडा जब अपने पुराने रूप में आएगा ना तो फिर वो किसी को नहीं बख्शेगा। ये वही सारे हैं। आपको क्या लगता है ब्रिटेन ने इतने सैकड़ों साल तक पूरी दुनिया पर राज किया, ऐसे ही राज किया, उनसे बड़ा गुंडा कोई नहीं था, उनसे बड़ा निर्मम कोई नहीं था।
तो ऐसा नहीं है कि उनके डीएनए में नहीं है, उनके जीन में नहीं है, वो बस उन्होंने अभी थोड़ा रिलैक्स होकर काम करना शुरू कर दिया, कोई बात नहीं, छोड़ो यार, अब बहुत हो चुका, अब आराम से अपनी लाइफ आराम से करते। लेकिन दोबारा अगर वो जीन उखड़ गया उनका तो फिर तो बड़ा मुश्किल है। नहीं तो सोचो ना, इतना सा ग्रेट ब्रिटेन और उसने पूरी दुनिया पर राज किया, कुछ तो बात होगी। और वो भी उस टाइम जब डंडे की भाषाएं समझाई जाती थी, मारकाट युद्ध लड़ाइयां यही होती थी, तब भी उन्होंने किया। अब पता नहीं आप लोगों को बात समझ में आई है, लेकिन देखिए एक बात तो तय है, मुसलमानों के खिलाफ पूरी दुनिया में माहौल बन गया और ये वही होगा, मुसलमानों को निकाल निकाल के उनकी कंट्री में पहुंचा दिया जाएगा और घुसने पर बैन लगा दिया जाएगा, एंट्री बैन लग जाएगा। उसके बाद आपको जो करना है सत्तावन मुल्कों में करिए, और नहीं तो अच्छे अच्छा बिहेव करिए, अपना अप, अपना बिहेवियर ठीक करिए, एक सभ्य समाज की तरह सोचिए, को एग्जिस्टेंस में बिलीव कीजिए कि भले ही सामने वाला दूसरी कम्युनिटी से है, दूसरे रिलीजन से है, लेकिन उनके साथ ही रहना है। तो दूसरे रिलीजन को नीचा दिखाना, दूसरे रिलीजन वालों पर अपना रिलीजन थोपना, जबरन करना, ये सब करेंगे तो लात खाएंगे। और रवांडा प्लान से शुरुआत हो गई। बाकी कमेंट करके आप बताएं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।
तो ये दोस्तों वीडियो होगी ख़त्म। <clears throat> अच्छा, अ, मैं ज़ाहिर बात है कोई माने ना माने, कोई देखे ना देखे, शब्बीर तो देखेगा। इस तरीके से कोई माने ना माने, हमारा काम है बात करना। हमारे हमारे पास प्लेटफॉर्म इस तरह लोग सब काउंटर करते हैं, हमारा काम भी उनको काउंटर करना भी है। जहाँ वो ठीक होते हैं मैं उनको बरमला कहता हूँ, खुले दिल से कहता हूँ वो ठीक कर रहे हैं। क्रिटिसाइज़ करता हूँ पाकिस्तानियों को, हर लिहाज से करता हूँ जहाँ मुझे लगता है, और मैं अच्छे तरीके से पंजाबी के तुन के करता हूँ। अच्छा, यहाँ पर हैरिस को फिर मैं काउंटर करना चाहूँगा। हैरिस, ये जो शैतान का लिबादा ओढ़ कर बैठा ना, शैतान का लिबादा, अब ये उसी को समझ आएगा, हैरिस को, शायद बाकी को ना समझ आए। ये शैतान का लिबादा जो ओढ़ कर बैठा है, मैंने इसको कई मरतबा कहा कि मोमिनीन नहीं आप कह सकते। मोमिनीन और मुस्लिमीन में फ़र्क है, मुसलमान और मोमिन में बहुत फ़र्क है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मैंने इकरार कर लिया, दिलो जान से कलमा पढ़ लिया, मैं मुसलमान हो गया। अब उसके बाद रूल्स, रेगुलेशंस, फ़र्ज़, वाजिबात, सुन्नतें, ये सारा कुछ अगर उस पर मनो अन उसका एक एक सांस दीन इस्लाम के मुताबिक है तो वो मोमिन है, अगर नहीं है तो वो मुस्लिम है। मुसलमानों के दायरे से खारिज तो नहीं होगा, कलमा पढ़ लिया दायरे में आ गया, लेकिन मोमिन नहीं बन सकता। और मोमिन कभी गमनाक नहीं हो सकता। मुझे याद आ गया मोमिन के नाम से, बारफ्ता इदराक नहीं हो सकता, सरकार दो आलम की मोहब्बत के बगैर किसी इंसान का दिल पाक नहीं हो सकता। तो बात यह है मोमिन वही होता है जो मनो अन, एक उसका उठना, उसका बैठना, उसका सोना, उसका लेटना, खाना पीना, खेलना कूदना, नमाज पढ़ना, हत्ता के सांस तक लेना दीन इस्लाम के मुताबिक है तो वो मोमिन है। इसलिए ये बकवास करता है, ये जो हैरिस है वो मोमिन नहीं हो सकते। पहली बात तो यह है कि उनकी चाल ढाल ही मोमिन वाली, चाल ढाल का मतलब लिबास। मैं पिछली वीडियोज में कई मतलब क्लियर कर चुका हूँ, काउंटर कर चुका हूँ इसको। ये बकवास करता है, शैतान का लिबादा ओढ़ कर बैठा है, ये शैतान का दूसरा रूप है ये जो हैरिस है।
यार इसने मजहब को तो छोड़ दिया है, लेकिन अब मजहब को क्यों हिट करता है?
बकवास करे इससे फर्क नहीं पड़ता। अच्छा ये काउंटर करता है तो हम इसको, आलोक सर ने एक और हैरिस से पूछा, हमसे पूछा, हैरिस को क्या पता, हैरिस चवल को क्या पता कौन सी बात क्या करनी है। वो तो चवले मारता है, आ जाता बकवास करना शुरू कर देता है, कुछ भी बोलना शुरू कर देता है। आलोक सर ने पूछा कि एक कंसेप्ट दिया जाता है मुसलमानों के यहाँ कि काफरों की लड़कियां उन पर कब्जा कर लो, उनको ये कर, गलत है, ऐसा कंसेप्ट नहीं है। मैं वो मैं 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 वो बताता हूँ लोग साहब किस चीज़ की मिसकंसेप्शन हुई है।
कब दिया गया?
जब जंग लगती ना, जंग वार होती है, पहले ज़माने की बात है, अब की नहीं। जब वार हुआ करती तो उस वक्त जो मिलता था ना, उसको बोलते हैं जंगी साजो सामान जो लूटते थे दूसरी शामिल फौज से, उसको बोलते हैं माल गनीमत।
और
माल गनीमत में जो आई हुई लड़कियां उनको आप ले सकते हैं, फिर वो भी निकाह करके।
यानी कि जायज तरीके से <clears throat> अपनी बीवी बना लेना।
हाँ जी, हज़रत इमाम हुसैन की जो वालदा थी, नहीं सॉरी, हज़रत इमाम हुसैन की जो ज़ौजा एक थी वो भी ऐसी ही थी। वो भी एक जंग के दौरान ईरान की फतह के बाद ईरान की शहजादी थी और उनकी मर्जी के मुताबिक ज़ाहिर बात है बंदी बनती हैं, बंदी मतलब ग़ुलाम बनती हैं। जब जंग हारती है सामने फौज तो उसकी जो ज़ाहिर बात है उसकी पहले यही होता था, पहले वो कब्जे में आता है जिसमें औरतें हो, कोई माल हो, कोई चीज़ भी हो, वो उनका होता है और उन पर आपका हक होता है।
जो कुछ भी होता है कब्जे में आ जाता है, चाहे वो बिल्कुल है,
और ये सिर्फ मुसलमानों के यहाँ नहीं था, ये पहले वाले ज़माने में जाकर देखना, ये सब का यही रूल हुआ करता था।
लेकिन ये है
फिर उनके साथ निकाह किया जाता था, हराम नहीं।
अपनी बीवी बना लेना,
ये मिसकंसेप्शन दूर कीजिए लोग सर,
अपनी बीवी बना लेना भाई, उसके साथ फिर बीवी है, बीवी है, फिर बीवी के साथ आपको अपना हक मिलता है।
उनको इज्जत दी जाती थी।
आ, आपके मजहब में भी ऐसा ही होगा कि बीवी है, बीवी का आपको हक है पूरा, तो इस्लाम में भी ऐसे निकाह कर लिया जाता है।
हाँ जी, पहले कंसेप्ट था लौंडियों का, गुलामों का। जाइए जब हिस्ट्री पढ़िए अपना अरब की, इस लौंडियाँ होती थी, नौकरानी जिसे हम बोलते हैं आज। आज नौकरानियाँ बोलते हैं, पहले लौंडियाँ बोलते थे, वो सारे सिस्टम है। तो वो माल गनीमत में जो औरतें आती थी उन पर हक है, वो चाहे काफरों की हो चाहे मुसलमानों की आती थी। पहली बात तो मुसलमानों की तो होती नहीं थी, तो मुसलमान आपस में थोड़ी लड़ना है। काफरों की ज़ाहिर बात है, काफिर का मतलब नॉन मुस्लिम जो है उनकी जो औरतें होती थी उन पर कब्जा हो सकता था। कब्जा का मतलब ये कि आप उन पर दस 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 रखते हैं, हक रखते हैं उन पर। और ये सिर्फ मुसलमानों के यहाँ नहीं था, ये सब का ऐसे रूल था। हिस्ट्री पढ़ने वाले बंदे को पता होगा इन चीज़ों का, जिनको नहीं पता वो फिर ऑल फॉल जो बोले बोलते रहे। और ये वो सूरत हाल जिस पर लोग सर पूछ रहे थे हैरिस को, हैरिस को तो पता ही कुछ नहीं है।
यार वो तो क्रिटिसाइज कर रहा है जितना भी उससे हो सकता है।
चलो कभी मिल गया तो ना करेगा, किसी ज़िंदगी उसके पास इतनी हिम्मत नहीं बचने की वो करेगा।
टाइम ही टाइम हो ही खत्म उसका, वो लास्ट डे होगा जब वो पाकिस्तान में आएगा या किसी के हत्थे चढ़ गया।
कभी ज़िंदगी में मिल गया तो नहीं, पाकिस्तानी को पता नहीं ना होगा क्रिटिसिज्म, हमें तो पता, मैं अपनी बात कर रहा हूँ।
बाकी पाकिस्तानियों को इसके बारे में पता नहीं कि ये भी कुत्ता भौंकने वाला जो है ना यूट्यूब पर बैठ कर भौंक रहा है। बाकी इसका पता नहीं है अब तक, नहीं तो इसका पर्दा फाश हो जाना था कहीं से कहीं पहुंच कर या किसी तरीके से भी, पता नहीं है लोगों को।
अच्छा, वो जो ब्रिटिश कर रहा है रवांडा प्लान, मतलब कि जो मैं मैं इस चीज़ का कायल हूँ, मैं इस चीज़ का मानता हूँ कि आप जिस जो मुल्क आपको पनाह दे रहा है, जो मुल्क आपको रिज़्क दे रहा है, रिज़्क तो अल्लाह ने देना है, जो सबब बना है रिज़्क देने का, जहाँ से आप अपने बच्चों की रोज़ी रोटी कमाते हैं, जो सबब बना जो कंट्री, वहीं आप अगर दंगे फसाद शुरू करेंगे तो आप गलत कर रहे हैं। आप उनके कवानीन के मुताबिक, हाँ इस्लाम जहाँ आपको लगता है कि ये मेरे इस्लाम के रिलेटेड ख़िलाफ़ है तो आप ना वो फॉलो करें, लेकिन जो उनके रूल्स और रेगुलेशन माशरे के लिहाज से, माशरे के लिहाज से उनके रूल्स और रेगुलेशन आप फॉलो करें। वहाँ नहीं कि आप दंगे फसाद करना शुरू करें, आप उनकी पुलिस पर अटैक कर दें, आप उन पर चढ़ दौड़ें, ये गलत है। जो गलत है वो गलत है।
बिल्कुल।
आप एक इंसान हैं, इंसान के रूल्स होते हैं ज़िंदगी गुजारने के, रेगुलेशंस होती हैं, उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें, ना कि जंगल के कानून समझ के चढ़ दौड़े जी लाला लाला चलो जी इसको भी मार दो उसको, ये वाला कंसेप्ट गलत है। ऐसा मुसलमानों को भी ऐसा नहीं करना चाहिए। और अब यूके जो कर रहा है रवांडा प्लान, तो ये किस्म की सज़ा ही है।
बिल्कुल।
अभी तक वैसे किया नहीं है, शुरुआत शायद हो जाए, क्योंकि हमारे हमारे गांव से भी तीन चार लड़के पांच उधर मौजूद हैं यूके में, जो मतलब कि ये काम मतलब वो तो इनके कामों में वैसे पढ़ते नहीं हैं, अच्छे बच्चे हैं, पढ़ने वाले बच्चे हैं। पढ़ने वाले मतलब जो भी यंग हैं, मेरी एज, मेरे मतलब क्लासमेट थे या मेरे जूनियर थे जो गए हैं, दो तीन चार गए हुए हैं, बेहतरीन उधर उधर अपना रूल्स एंड रेगुलेशन के तहत अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बड़े अच्छे शहरी बन के उधर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कभी कोई कंप्लेन नहीं उनकी आई और बेहतरीन लोग हैं। सारे एक जैसे भी नहीं होते। मैं मेरी जिंदा मिसालें अपने गांव के हैं, मेरे क्लासमेट है, मेरे जूनियर है, दो तीन तीन जूनियर है, एक क्लासमेट है मेरा।
यार और लंदन का जो मेयर रह चुका कितनी बार, वो पाकिस्तानी है, वो भी मुस्लिम ही है।
सारी पांचों उंगलियां एक जैसी नहीं।
बिल्कुल।
हाँ, अच्छे बुरे इंसान हर माशरे में मौजूद हैं। खैर, मिलते हैं वीडियो में नेट आपके साथ। God bless you.